नमस्कार, द वायर हिंदी में आपका स्वागत है। पाकिस्तान की जेल में बंद भारतीय नागरिक कुलभूषण जाधव से मिलने 25 दिसंबर को उनकी माताजी और उनकी पत्नी गई थी। उनके वापस लौटने के बाद से लगातार विवाद हो रहा है कि उनके साथ दुर्व्यवहार किया गया था और ये भारत और पाकिस्तान के जो कूटनीतिक रिश्ते हैं उसके लिहाज से बिल्कुल सही नहीं है। लगातार बयान आ रहे हैं, यहाँ से भारतीय विदेश मंत्रालय ने सवाल उठाए तो उस तरफ से जवाब आया कि ऐसा कुछ नहीं है। इस पूरे विवाद पर, इस पूरे मसले पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं द वायर की डिप्लोमेटिक करस्पॉन्डेंट देवीरूपा जी। देवीरूपा जी, आपका स्वागत है। पहला सवाल मेरा यही है, ये जो पूरा मसला है, मिलने गई जो एमईए की तरफ से, जो विदेश मंत्रालय ने जो स्टेटमेंट दिया, उसमें उन्होंने कहा कि उनके मेन क्वेश्चन थे कि मीडिया ने दुर्व्यवहार किया, उनके जो रिलीजियस सेंटिमेंट्स थे उसका, उसको डिसरिगार्ड किया गया, उनको बोलने नहीं दिया गया, आपस में जो बातचीत करने की। कहाँ तक ये जो सारी चीज़ें हैं, ये जो पॉइंट्स भारत की तरफ से उठाए गए, कहाँ तक आपको लगता है ये जस्टिफाइड हैं?
मैं थोड़ा सा पीछे आऊँगी कि बेसिकली ये जो पाकिस्तान ने पहले बोला था कि हम आपके कुलभूषण जाधव की वाइफ चेतना के लिए हम वीज़ा देंगे नवंबर 10 को। तो उसके बाद जब India ने रिस्पॉन्ड किया तो उन्होंने बोला कि हम वाइफ के लिए ही नहीं, हम उनके मदर के लिए, माता जी के लिए भी हम वीज़ा चाहते हैं।
माता जी के
बिकॉज़ हमने India ने पहले भी काफ़ी देर पेंडिंग उनका रिक्वेस्ट रहा है कि बेसिकली मदर भी उन, उनका नाम जो अवंती अवंतिका है बेसिकली वो आ, उनके you know सन से मिलना चाहती हैं उनके बेटे से मिलना चाहती थी और ये बहुत ही पेंडिंग रिक्वेस्ट था।
अवंतिका। जी, बेटे से मिलना चाहेंगे
तो फाइनली पाकिस्तान ने कहा ठीक है हम दोनों के लिए हम वीज़ा देंगे और ये उन्होंने वीज़ा दिया उन्होंने दिसंबर चौदह को।
जी। जी।
पर वीज़ा देने से पहले जो मोडालिटीज़ जो India ने और एक कंडीशन रखा था कि एक उनके India के एक डिप्लोमेट उनके साथ रहेंगे जो उनके साथ ऊंचा नहीं उन्होंने तब उस उन्होंने डिसाइड नहीं किया था कि ऊंचा कौन होगा।
जी, जो उप उच्च आयुक्त होंगे वो साथ में कि कौन होगा आज, हाँ जी।
वो कहा था कि बेसिकली India से एक रिप्रेजेंटेटिव होंगे जो उनके साथ जाएँगे और बेसिकली मुलाकात को विटनेस करेंगे।
जी, इस मुलाकात के दौरान जी।
बिकॉज़ ये ये इम्पोर्टेंट है कि बेसिकली वो दोनों एक साथ अकेले उनके साथ ना हो जाए बिकॉज़ ये कहीं पाकिस्तान में जा रही है उनको पता नहीं क्या क्या एग्जैक्टली और क्या मैंने कैसे अरेंजमेंट्स होगा।
जी। जी, सिक्योरिटी रीजंस हो सकते हैं, क्या हो सकते हैं, जी। जी।
तो आफ्टर वीज़ा और ये जब होने से वीज़ा देने के बाद भी India और लास्ट मिनट तक India और पाकिस्तान में लास्ट मिनट तक नेगोशिएशंस होता रहा कि मोडालिटीज़ कैसे होंगी कि वो जाएंगी कब जाएंगी कैसे जाएंगी ऑब्वियसली बिकॉज़ वो India नहीं चाहती थी कि कोई इसमें मीडिया कोई सर्कस हो।
जी, कैसे जाएंगे,
और आपको देख ही रहे हैं पाकिस्तान इज़ नॉट पाकिस्तान का दूसरा इंटरेस्ट है इसमें कि बेसिकली उसमें they did want media attention.
जी। जी।
I think there was a basic contradiction between the two sides in what they actually wanted to extract from this whole
जी।
Meeting thing या
meeting things. And so India wanted it basically to be only a humanitarian aspect that basically uh, ये uh, Kulbhushan Jadhav uh, March में he was arrested basically taken into custody by Pakistan in March 3rd and they have not met so far I mean so long exactly
ji. ji. या 21 months जी 21 महीने का समय बहुत होता है। तो भारत का रवैया जो था वो था कि मानवतावादी होना चाहिए, थोड़ा सा इंसानियत के नाते उनको उनके परिवार से मिलना है।
हम्म हाँ हम्म हम्म
जहाँ पाकिस्तान का जो उद्देश्य था वो था कि किसी तरीके से मीडिया अटेंशन जो है, उनका जो ये जेस्चर है, इसे इंटरनेशनली कहीं ना कहीं उसका ह्यूमैनिटेरियन रवैया दिखे और सब जगह ये जाए कि हाँ पाकिस्तान ने ऐसा किया है।
बिल्कुल हम्म Pakistan, because the whole idea about their uh, whole this meeting was basically to show that Pakistan is a is बड़ा दिल है पाकिस्तान का और that and that also that uh, India is a sponsor of terrorism.
कितना बड़ा दिल है पाकिस्तान का। जी जी Ji जी, वो दिखाना चाहते थे कि हाँ भारत से भी आतंकवादी पाकिस्तान भेजे जा रहे हैं।
That's the main uh, objective. बिल्कुल बिल्कुल तो हाँ
जी अ, जी, तो ये जो जितने तरीके की बातें की गई हैं कि उनके जो रिलीजियस सेंटिमेंट्स की बात की गई कि उनकी चूड़ियाँ, मंगलसूत्र, बिंदी, जूते तक, जूतों पर अभी भी लगातार पाकिस्तान की तरफ से बयान आ रहे हैं कि there was some metal in the shoes, तो इस तरीके की जो चीज़ें जो बोली गई एमईए की तरफ से, इनका जो ये बोलना है कितना जस्टिफाइड है या क्या ये बातें सही हैं?
हम्म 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 लाइक uh, मैंने जैसे कहा आपको कि नेगोशिएशंस होते हैं दोनों कंट्रीज़ के बीच में।
जी।
हम India से कुछ डिमांड करते हैं वो कुछ एक्सेप्ट करते नहीं करते वो कहते हैं since they are the host country they also obviously have a more of they have more of the cards in the hand कि uh, ये वो भी कहते हैं कि नो इसी इसी तरह से होना चाहिए हमारे भी सिक्योरिटी प्रोटोकॉल्स होते हैं।
जी। ji. ji. जी।
तो finally they came to a decision कि ये इस तरह से होंगे कि क्या कब वो जाएँगे कब वो उतरेंगे मीडिया कहाँ होगा कितना मीडिया के साथ एक्सपोजर होगा और फिर अंदर जाएँगे कितने देर तक रहेंगे कौन कौन होगा कैसे कितनी दूरी भी होगी।
जी। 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 दूरी, जी जी जी।
तो ये सब डिसीशंस पहले से अंडरस्टैंडिंग में आ गई थी।
जी।
तो इसलिए उसके बाद जो एमईए ने कहा है इज़ बेसिकली तो मेन चार उन्होंने मेन पॉइंट्स दिए हैं।
जी।
एक तो कहा है उन्होंने कि बेसिकली जब वो अंदर गई थी उनको सारे उनके चेकअप पूरी सिक्योरिटी चेकअप हुई थी और उनकी बेसिकली ज्वेलरी मंगलसूत्र बिंदी ये सब हटाया गया था and they had to also have a second set of clothes उनकी क्लोथिंग भी चेंज हो गई थी।
जी। क्लोथ्स, जी।
Um, तो बेसिकली मेन इनफैक्ट एमईए के तरफ से जहाँ तक मुझे uh, बातचीत से समझ आया कि जानकारी हुई है so that the main objection is with the set of clothes right अगर आप एग्जैक्टली, और बदलने की अगर बात भी हुई थी तो पहले से बोला बताया जाए उनको।
जानकारी, हाँ। ji. कि कपड़े क्यों बदलने की जरूरत पड़ी, बताया जाए।
um, तो ये उनके अंडरस्टैंडिंग में कहीं पे आया या नहीं था कि बेसिकली कि uh, वो there will be change of clothes but ultimately they went ahead and also that उनका और एक अंडरस्टैंडिंग थी जो उनके साथ जो इंडियन रिप्रेजेंटेटिव थे जो डिप्टी हाई कमिश्नर हमारे Indian embassy Indian high commission जो है पाकिस्तान में जेपी सिंह वो भी हमेशा उनके साथ रहेंगे।
जी। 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 जी जी सिंह।
पर जब वो ऑब्वियसली because ये you know हमेशा उनके साथ नहीं हो पाए तो इसलिए uh, और मीटिंग उनके बिना शुरू हो गई थी।
जी। जी।
जबकि JP Singh was supposed to be attending and listening to all, basically that's the whole purpose of his being there, that he should be taking part in the meeting as soon as it starts.
ji. Ji.
So, and the meeting started before, uh, even uh, when he was not there.
ji. या without him.
And that was, I think, the major, these two things uh, were the major uh, concerns that India had, that basically, and also that he was not able to listen to it properly.
जी।
अगर वो एक तो एक तो कुलभूषण जाधव हाँ बिल्कुल एक तो एक तो कांच की दीवार कुलभूषण जाधव और उनके मदर और वाइफ के बीच में थी और वो इंटरकॉम से बात कर रहे थे और ये जेपी सिंह और भी पीछे थे और उनको ज़्यादा सुनाई भी नहीं दे रहा था उस because there was another glass barrier.
एक कांच की दीवार के बाहर बैठे हुए थे और उनकी वाइफ पीछे थे। जी। जी। तो यानी कि आप मानती हैं कि जो ये आपत्तियाँ दर्ज कराई हैं, जो ऑब्जेक्शंस एमईए ने दिए हैं, ये बिल्कुल जस्टिफाइड हैं।
Um, if every, since MEA is saying that these understandings is part of the, you know, these understandings had been reached or they had not been given um, uh, or they were violations in letter and spirit. कहाँ तक मुझे समझ आ रहा है कि दिस MEA का अगर स्टेटमेंट देते हैं वो बेसिकली कहते हैं कि Pakistan has violated in letter and spirit of the understanding. So these understandings are basically सब कुछ लिखा नहीं होता उसमें।
जी।
You know एक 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 बात लिख सकते हैं बट बेसिकली उनको जो तक कहाँ तक पता था कि ये सब चीज़ें नहीं होंगी you know सो इसीलिए उन्होंने स्पेसिफिकली आप अगर uh, जो वर्डिंग्स यूज़ किया ना लेटर एंड स्पिरिट बोला है।
जी। जी। जी।
सो
जी। तो इंटरनेशनल प्रोटोकॉल जो हैं क्या है?
हम्म
बाकी देशों में अगर कुछ ऐसे इंसिडेंट्स होते हैं जहाँ किसी एक देश का व्यक्ति जो है वो किसी दूसरे देश में बतौर टेररिस्ट कहकर वहाँ पर बंद है और क्या उसके फैमिली मेंबर्स को या उसके परिजनों को उनसे मिलने की इजाज़त दी जाती है दी जाती है तो क्या उनके इसके लिए कोई इंटरनेशनल प्रोटोकॉल्स हैं या आईसीजे ने कोई प्रोटोकॉल सेट कर रखे हैं, क्या ऐसा कुछ है?
हम्म हम्म कहाँ तक मुझे पता है ऐसे कोई इंटरनेशनल प्रोटोकॉल नहीं है विच गवर्न्स की convicted prisoners of say a foreign national जो एक दूसरे कंट्री में है उनके uh, अगर कोई रिलेटिव्स आते हैं तो उनके uh, कि वहाँ उसके लिए अलग से इंटरनेशनल प्रोटोकॉल होगा।
जी।
I think all the countries different countries have their own domestic manuals कि कन्विक्टेड प्रिजनर्स के लिए कि इंटर हाँ रूल्स होंगे कब आएँगे कितनी ड्यूरेशन होगी मीटिंग के लिए वो उनके सबके नेशनल लॉज होते हैं।
जी। क्या उनके सेट ऑफ रूल्स हैं? हाँ। जी। जी, अपने नेशनल लॉज हैं उनके और उन दो देशों की आपसी समझ पे भी डिपेंड करता है कैसा उनका रिश्ता है उस चीज़ पर।
Exactly. और यूजुअली अगर दूसरे countries because this is a Kulbhushan Jadhav is more of a diplomacy diplomatic issue is is because of that that India and Pakistan government have got involved.
जी।
अगर आप देखेंगे कि कोई और फॉर एग्जांपल India में बहुत सारे फॉरेन नेशनल्स हैं जो हमारे जेल्स में हैं राइट uh, अगर uh, उनके रिलेटिव्स विजिट करना चाहते हैं इन uh, उनके यहाँ पे जो रह बंद है यहाँ पे तो उसके लिए उनके government will not get involved.
जी। जी। बंद है जी जी। उन्हें इंडिविजुअली आकर भारतीय सरकार से संपर्क साधना पड़ता है और जो प्रोसीजर जी ji
एग्जैक्टली हम्म। भारतीय सरकार ने you have to go to the jail you have to go to the jail और जो हिसाब से कि this is interview time this is how much time you will have you have to you know you have to do the checkup before you go inside the
ji. तो ये सब हर देश की अपनी अपनी नीति होती है, इसके लिए कोई इंटरनेशनल लॉ नहीं है।
jail बिल्कुल। हम्म।
यहाँ मैं दर्शकों को कहना चाहूँगी, अगर आपका कोई सवाल है जो आप पूछना चाहते हैं देवीरूपा जी से तो आप कमेंट में छोड़ सकते हैं। तो ये जो एक तो बात हुई इंटरनेशनल प्रोटोकॉल्स की, दूसरा है क्या भारत में, जैसा हमने बात की, क्या भारत में ऐसे कोई पर्टिकुलर इंटरनेशनल या फॉरेन नेशनल्स के लिए हमारे पास कोई प्रोसीजर्स हैं अलग से?
Uh, हमारे पास सबके पास एक जेल मैनुअल होता है। Most of the states also have the separate prison manuals which tell you exactly how to deal with convicted prisoners which uh, that this is interview time, uh, this is a procedure of uh, the interview कि उनके बीच में एक फाइबर ग्लास बैरियर होना चाहिए।
ji. ji. जी।
Uh, तो ये सारे मैनुअल में लिखा रहता है। उसमें कोई स्पेसिफिक कैटेगरी नहीं है कि फॉरेन नेशनल्स के लिए इंडियन नेशनल इंडियन नेशनल्स के लिए।
अलग है, जी।
तो दिस इज़ implemented for
यानी कि प्रिजनर्स के लिए, सभी कैदियों के लिए एक एक सेट ऑफ रूल्स है जो कि अगर वो फॉरेन नेशनल है तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता, कैदी कैदी हैं उनके लिए एक रूल्स हैं जो कि सभी पर लागू होते हैं।
हम्म जी जी जी।
अ, लगातार खबरें आती रहती हैं पाकिस्तान और भारत की जब बात होती है तो ऐसी खबरें बीच में आई थी कि नेपाल में पकड़े गए हैं एक अ, अ, पाकिस्तान के अधिकारी हैं मोहम्मद हबीब जाहिर ज़हीर, तो ये हाँ, तो लगातार ये कहा जा रहा था जब भी ये कुलभूषण जाधव का मसला आता था कि इधर से एक स्वैप होगा कि जब India इनको छोड़ेगा हबीब ज़हीर को तो उधर से कुलभूषण जाधव को छोड़ा जाएगा।
हम्म लेफ्टिनेंट कर्नल हम्म
क्या है ये पूरा मसला?
हम्म आ, तो अप्रैल में रिपोर्ट्स आई थी नेपाल से पहले आ, कि वहाँ पे एक former retired lieutenant colonel Pakistan army के Mohammad Habib Zahir that he is missing. और फिर उसके बाद कुछ कुछ रिपोर्ट्स आने लगी कि basically he was missing from the near the India border. फिर यहाँ पे बहुत स्पेकुलेशन हुआ कि शायद India के सिक्योरिटी एजेंसीज ने उन्हें पिकअप किया है।
जी।
एंड वहाँ पे uh, पाकिस्तान के न्यूज़पेपर्स में भी uh, ये बात चल रही थी कि शायद ये स्वैप की बात चल रही है, maybe there'll be swap between Kulbhushan Jadhav and the retired Pakistan army officer.
जी। Ji.
But the problem is कि अभी तक किसी को कोई कॉन्फर्मेशन नहीं है कि हमारे पास है कि नहीं, है कि नहीं।
है भी है कि नहीं है। जी।
एंड सो इसलिए थोड़ा सा अगर होता भी है स्वैप तो I am not sure unless we India you know confirms it कि हम पब्लिकली इसे स्वैप को कैसे अनाउंस करेंगे, मुझे समझ नहीं आ रहा इन दैट सेंस।
जी। जी, वो भी तब जब अभी तक हमारे पास कंफर्मेशन भी नहीं है कि वो यहाँ सिक्योरिटी, इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस के कैद में है या नहीं है।
जी हाँ हाँ।
जी। आ, हमारे पास एक सवाल आया है, आ, उन वही मेरा भी अगला सवाल है कि जो जाधव को क्या लगता है, इतनी जो कूटनीति हो रही है, इतने जो संबंध है, क्या जाधव को पाकिस्तान रिलीज करेगा?
हम्म
और अगर रिलीज़ करता है तो वो क्या सिचुएशन हो सकती है?
Uh, एक कल मैं पढ़ रही थी because I was monitoring the Pakistani media yesterday तो वहाँ पे एक पेपर है द नेशन तो नेशन के uh, वहाँ पे एक कमेंट्री था फ्रंट पेज कमेंट्री वहाँ पे बात कर रही थी कि basically they were talking about Raymond आपको याद है रेमंड डेविस का केस uh, uh, जो एक सीआईए कॉन्ट्रैक्टर था अमेरिकन सीआईए कॉन्ट्रैक्टर था और फिर he was basically he had been arrested for shooting down two people in Karachi if I am not mistaken and उसके बाद पर उसको then he was released after they उनके जो दो उनके फैमिली मेंबर्स जो हैं uh, उन्होंने माफ़ किया उनके एक इस्लामिक लॉ के हिसाब से वो कर सकते हैं।
अमेरिकी जी। जी।
uh, तो उसके साथ वो कह रहे थे कि वो जो रेमंड डेविस के साथ हो वहाँ यहाँ पे नहीं हो सकता।
जी।
कि वहाँ पे first of all Raymond Davis का ट्रायल चल रहा था।
जी।
इसमें एक पाकिस्तानी मिलिट्री कोर्ट ने डेथ सेंटेंस दिया है।
जी यहाँ ट्रायल हो चुकी है जो प्रोसेस थी।
ट्रायल हो चुका है डेथ सेंटेंस हो चुका है।
जी।
अपील्स के अभी भी कुछ और दो लेवल्स हैं जो बाकी हैं।
बाकी हैं अभी।
पर फिर भी यहाँ पे द कमेंट जो कमेंट्री कर रहे थे कि basically Pakistani public opinion will be very difficult to convince specially since the to this Jadhav का सजाए मौत उनका हो चुका है।
जी।
और इस पर और इस पर सिविलियन गवर्नमेंट भी इसमें इंटरफियर uh, नहीं करेगी because it will be suicidal for them because it's entirely a army of affair right now.
ji. Affair ji.
So it will be very difficult. It will be very interesting to see if I don't think it will be unilateral, uh, can be unilateral action from on the behalf of Pakistan right now.
Ji.
The only thing I can um, imagine is basically if ICJ gives the uh, ruling, and then I, then Pakistan will have to so uh, you know accept that ruling.
ji.
They have not yet said that they will not accept any adverse rulings from the ICJ, International Court of Justice, जो UN का जुडिशियल ऑर्गन है.
आईसीजे ji. Ji. जी। दूसरा सवाल जो हमारे पास आया वो भी यही है कि ये जो ह्यूमिलिएशन जो कह रहे हैं एम जिसको कह रही है जो इनके फैमिली मेंबर्स के साथ में है क्या आईसीजे जो है इस पर कोई फैसला ले सकता है क्या?
That's the only thing I can imagine. Hmm. Hmm. आईसीजे के पास जो हमारा केस गया है वो बेसिकली गया है कि हमने वी हैव सेड कि the Pakistan has violated the international protocol जो जिसे जिसका नाम है the 1963 Vienna Convention on Consular Relations under which अगर कोई foreign national is basically arrested by another government they will have to give consular access to him to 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 his national government.
ji.
For example अगर पाकिस्तान के पास इंडियन नेशनल है तो उनको कॉन्सुलर एक्सेस देना ही पड़ेगा to not not vakil.
ji. जी। जी उनको एक वकील देना पड़ेगा जिससे अच्छा this is counsellor ji.
This is basically he has to give consular access basically to a diplomat of that other country of the yeah.
ji. ना Ji.
So and that access is a very specific उन्होंने definition दिया है कि what do you mean by consular access. So India had asked for consular access to Jadhav 13 times, right?
ji. ji.
And so the whole and uh, this is interesting that basically India और पाकिस्तान ने कहा है जो कल का मीटिंग था it was not a consular access.
Ji.
Okay.
सो कॉन्सुलर एक्सेस के लिए you have to the Indian diplomat would have had to talk to him and you would have to be a part of the conversation.
तो ji.
Here you yeah नहीं था.
तो ये जो मुलाकात है ये काउंसिल एक्सेस नहीं है, इसलिए आईसीजे में हम इसके बारे में
So this is not a major uh, uh, factor in the ICJ issue. Uh, yeah.
जिसके ऊपर आईसीजे कोई फैसला दे सकता है। अब तक जो रोल ऑफ़ आईसीजे रहा है, जो आईसीजे की भूमिका रही है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की, उस पर आप क्या कहेंगे?
Uh, आपको पता है कि India ने जो आईसीजे के पास ले गया था मई को and then asked for interim measures कि इंटरिम मेजर्स इसलिए मांगा था कि uh, पाकिस्तान जो डेथ एंड सजाए मौत उन्होंने दिया है कि उसका एग्जीक्यूट रोक सके।
जी। जी। उसको रोक सके हाँ।
तो उन्होंने इंटरनेशनल हमें प्रोविजनल मेजर्स में दिया था कि Pakistan has to give a stay on the execution till the final judgment comes and then ना उसके बाद उन्होंने हियरिंग शुरू की है for the final judgment so final judgment के लिए पहले वो uh, हमें India को बोला था कि you have a deadline of September thirteen कि अपना आप रिटन रिटन में दीजिए जो आपका uh, पूरा केस है।
ji. रिटर्न में दीजिए।
उसके बाद uh, पाकिस्तान ने अपना उसको भी तीन महीने और दिए गए थे तीन महीने। एंड उनका डेडलाइन था दिसंबर तेरह को और उन्होंने अपना काउंटर काउंटर रिप्लाई जो कहते हैं काउंटर मेमोरियल कहते हैं वो उन्होंने सबमिट किया है।
जी।
और अभी तक आईसीजे ने has not given the dates for the hearings तो next stage is a hearings
ji. okay, तो अब तक का जो रोल रहा है वो भारत के लिए ज़्यादा अच्छा रहा है एक तरीके से।
the provisional measures were yeah in favor of uh, India absolutely.
अच्छा, इसके अलावा जो कंट्रोवर्सी यहाँ पर हो रही है, भारत में हो रही है, लगातार ऑपोजिशन लीडर्स ने कल भी हंगामा किया था, उन्होंने कहा था कि नहीं रिश्ते ऐसे नहीं करने चाहिए और इस तरीके की चीज़ें।
Mm-hmm. Mm-hmm.
आज सपा के नेता हैं नरेश अग्रवाल, उनके बयान को लेकर लगातार बयानबाजी हुई, उसके बाद उनको कहा गया कि नहीं उनका बेतुका बयान है।
Mm-hmm.
उन्होंने कहा था कि अगर कोई देश, पाकिस्तान में कुलभूषण को टेररिस्ट करार दिया गया है और India में अगर किसी को टेररिस्ट करार देते हैं तो उसके साथ कड़ा व्यवहार होता है।
Mm-hmm.
उनके इस बयान पर उनकी काफ़ी आलोचना हुई है और इसको लेकर लगातार सुब्रमण्यम स्वामी से लेकर तमाम तरीके के नेताओं के बयान आ रहे हैं। क्या आपको लगता है कि इस मुद्दे को लेकर बहुत ज़्यादा राजनीति हो रही है, बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स हो रही है?
I think it was expected. आपको मैंने ये तो सबको एक्सपेक्ट ही करना चाहिए था कि पॉलिटिक्स होगा। अगर uh,
पर पर इंटरनेशनली जो हो रहा है और जो यहाँ पर पार्टीज में हो रहा है, जैसे विपक्ष का सवाल उठाना है या नरेश अग्रवाल के बयान पर इतना ज़्यादा कि उन्हें दो बार क्लैरिफाई करना पड़ा, उन्हें कहना पड़ा कि नहीं जो मेरा बयान था उसको मिस इंटरप्रेट किया गया है, उसके बाद उन्होंने एक रिटर्न में दिया, दोबारा से एक बयान जारी किया है।
हम्म हम्म
तो क्या इतने सब हंगामे की हम टीवी चैनल्स देखते हैं, टीवी चैनल्स पे अलग तरह की बहस चल रही है लगातार, तो क्या ये पूरा जो मुद्दा है जो कि विदेश नीति से जुड़ा है, बेसिकली हमारी फॉरेन पॉलिसीज, डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप, क्या वो सब वो मुद्दा इतना जितना लाइमलाइट उसको दिया जा रहा है, जितनी तवज्जो उसे दी जा रही है, वो इतना डिजर्व भी करता है या नहीं?
हम्म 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 See, especially relations with see relations with Pakistan को लेके is not simply a foreign policy issue.
Does it need that much of attention?
It becomes very a domestic issue also. It's a, I mean आपने खुद ही देखा इस बार जो गुजरात इलेक्शंस में जो बयानबाजी हुई थी पाकिस्तान को लेके।
जी। जी, पाकिस्तान को लेकर।
So it's not just so this is not I am not surprised like कि इतना उन्होंने उछाला है और मीडिया ने उसको फिर पिकअप कर लिया है और उसको पूरा दिन चलाती रही है टीवी चैनल्स ने।
जी। जी।
ये तो आई मीन आम बात है। अभी I don't listen to it that much because this is not part of the actual diplomacy which happens between the two countries.
जी। ji. तो क्या ये जो इस तरीके की बहसें हो रही है, आपको लगता है कि इससे कहीं ना कहीं जो इंडिया पाकिस्तान के रिलेशनशिप है उस पर कोई फ़र्क पड़ेगा?
आई एम नॉट मुझे उतना मुझे लगता नहीं है कि ऑलरेडी India और पाकिस्तान का रिलेशंस इतने नीचे आ चुके हैं, आ चुकी है कि मुझे नहीं लगता और भी इस जो बयानबाजी हो रही है पार्लियामेंट से उससे खास कोई
जी, इतनी बिटरनेस आ चुकी है वहाँ पर, कोई कुछ और खास फ़र्क पड़ेगा जो कड़वा
और से और और से नीचे और इससे नीचे क्या जा सकता है।
जी, यानी कि जो कड़वाहट है वो अपनी कड़वाहट जो है वो एक कांस्टेंट स्टेज पे पहुँच चुकी है।
जी जी।
जी। जो मीडिया का रोल है, जैसे जो एमईए ने कहा था, एमईए का कहना था कि वहाँ की जो मीडिया थी उसने हैकल किया है, हैरेस किया है फैमिली मेंबर्स को, और पाकिस्तान का कहना है ऐसा कुछ भी नहीं था, हमने मीडिया को बिल्कुल जैसा कि India ने कहा था कि मीडिया को एक दूरी पे रखा जाना चाहिए, जितने भी बयान जो पाकिस्तान की तरफ से दिए गए उसमें मीडिया को लेकर साफ कहा गया कि नहीं, मीडिया ने ऐसा कुछ नहीं किया जैसा कि भारत कह रहा है।
हम्म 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 हम्म
तो जो आप, अच्छा, उसके बाद रिपोर्टिंग का मसला आता है, तो जो भारत में इस पूरी मुलाकात की रिपोर्टिंग है या उसको लेके जो भारतीय मीडिया का रवैया है और जो पाकिस्तानी मीडिया का रवैया है, वो आप किस तरीके से देखते हैं?
हम्म हम्म
कंपैरिजन भी अगर करती हैं तो किस तरीके से देखती हैं?
I think both the uh, Pakistan और Indian media were more or less reflecting their government stance. Specially TV channels में अगर मैं कल पूरा दिन जियो टीवी देख रही थी और डॉन न्यूज़ देख रही थी, uh, जो उन्होंने जो नैरेटिव जो है पाकिस्तान टीवी में is exactly what the narrative that the Pakistan government wants to show that देखिए ये बहुत ही हमारी दरिया दिली है कि हमने uh, हम ये वो उनके हिसाब से uh, कुलभूषण जाधव टेररिस्ट हैं, कन्विक्टेड टेररिस्ट हैं, और फिर भी हम उनके फैमिली मेम्बर्स को यहाँ पे लाए हैं।
जी। मिलने दिया। जी।
And that was reflected in their reporting also and also their front, कल पूरे फ्रंट पेज में यहाँ पे उनके न्यूज़पेपर्स में था, डॉन में, नेशन में, द न्यूज़ में फ्रंट पेज स्टोरीज थी।
नेशन में।
uh, तो और इस, उसी हिसाब से India में भी हमने टीवी चैनल्स पे basically the opposite in that sense कि ये उन्होंने किस तरह से how could they you know put a glass barrier between Jadhav and you know and family, and so the outrage was being fueled and you know from both sides in that sense.
his family. ji ji. एक और सवाल है जो लगातार लोग हमसे पूछ रहे हैं, वो है मिस ट्रीटमेंट ऑफ कुलभूषण जाधव।
Mm-hmm. Mm-hmm.
लगातार ऐसी मीडिया रिपोर्ट्स आई थी, कहा जा रहा था कि एक स्क्रैच मार्क देखा जा रहा है, उनके ईयर लोब पर चोट दिखाई पड़ रही है वीडियोस में, तो क्या ऐसी कोई एमईए की तरफ से पुष्टि की गई है?
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh, अगर नॉट अबाउट द जो हमने वो आई थिंक कोई चैनल चला रहा था कि उनके कोई पर्पल मार्क है उनके पीछे एयर ईयर के पीछे, उसका कोई कंफर्मेशन नहीं है और जहाँ तक मुझे तो एटलीस्ट फ़ोटो में दिखाई नहीं दी थी, पर स्पेसिफिकली उन्होंने उनके माँ उनके माँ ने जो उनके फीडबैक उन्होंने दिया है उनको एम ई ए को, उन्हें स्पेसिफिकली बोला है कि uh, कुछ उनके he was not he was not looking well and that he had puffy
जी। येलो, जी।
जी।
cheeks and faces and एक ब्रूस भी था और उन्होंने पूछा भी था कि उस ब्रूस किस लिए था।
जी, यानी चोट का निशान था जो उनकी माँ ने देखा था, उसके बारे में हाँ उनको लगा था, उन्होंने सवाल किया था,
uh, हाँ देखा था लग रहा हाँ because एग्जैक्टली सवाल किया था उन्होंने इग्नोर किया था।
जिसका जवाब उन्होंने नहीं दिया।
नहीं दिया था।
द वायर में आज के लिए इतना ही। इस रिपोर्ट को आप पढ़ सकते हैं, देवी रूपा जी की रिपोर्ट आप द वायर डॉट इन की वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। कुलभूषण जाधव को लेकर हिंदी में जो रिपोर्ट्स हैं वो आप द वायर हिंदी की वेबसाइट पर पढ़ सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए देवी रूपा जी शुक्रिया।
Thank you.
शुक्रिया।